जम्मू कश्मीर और हरियाणा विधानसभा चुनाव के ऐलान के बाद विपक्ष मोदी सरकार को घेरने में जुटा है। मुद्दा है वन नेशन वन इलेक्शन का। विपक्ष का कहना है कि प्रधानमंत्री ने 15 अगस्त को इस मुद्दे को जोर शोर से उठाया, लेकिन अगले दिन सिर्फ दो राज्यों में चुनाव की तारीख की घोषणा कर दी गई, जबकि महाराष्ट्र और झारखंड विधानसभा का कार्यकाल भी जल्द ही पूरा हो रहा है। देखिए क्या चल रहा है।
16 अगस्त को चुनाव आयोग ने दो राज्यों में विधानसभा चुनाव की तारीखों की घोषणा की। जम्मू कश्मीर और हरियाणा में सितंबर अक्टूबर में चुनाव होंगे। जम्मू कश्मीर में तीन चरणों में चुनाव होंगे तो हरियाणा में एक ही चरण में मतदान होगा। जम्मू कश्मीर में 18 सितंबर, 25 सितंबर, 1 अक्टूबर को वोटिंग है। वहीं हरियाणा की सभी सीटों पर 1 अक्टूबर को मतदान होगा। दोनों राज्यों में वोटों की गिनती 4 अक्टूबर को होगी। चर्चा ये थी कि इन दोनों राज्यों के साथ ही महाराष्ट्र और झारखंड में भी विधानसभा चुनाव होंगे, जहां विधानसभा का कार्यकाल कुछ महीनों में ही खत्म हो रहा है। ये चर्चा इसलिए थी कि मोदी सरकार वन नेशन वन इलेक्शन की बात करती है और 15 अगस्त को प्रधानमंत्री ने लाल किले से कहा था कि बार-बार चुनाव विकास के काम में बाधा डालते हैं।
वन नेशन वन इलेक्शन के लिए देश को आगे आना होगा। मैं लाल किले से तिरंगे की साक्षी में देश के राजनीतिक दलों से आग्रह करता हूं, देश के संविधान को समझने वाले लोगों से आग्रह करता हूं कि भारत की प्रगति के लिए, भारत के संसाधनों का सर्वाधिक उपयोग जन सामान्य के लिए हो, उसके लिए वन नेशन वन इलेक्शन के सपने को साकार करने के लिए हमें आगे आना चाहिए।
वन नेशन वन इलेक्शन यानी देश में सभी चुनाव साथ कराने पर पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में एक हाई लेवल कमेटी काम कर रही है। लोकसभा चुनाव के पहले नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार ने वन नेशन वन इलेक्शन की खूब चर्चा की, लेकिन महाराष्ट्र जहां विधानसभा का कार्यकाल 3 नवंबर को पूरा हो रहा है और झारखंड जहां विधानसभा का कार्यकाल अगले साल 5 जनवरी तक है, वहां चुनाव की तारीख की घोषणा नहीं हुई। जबकि नियमों के अनुसार जब विधानसभा का कार्यकाल 6 महीने से कम बचा हो तो वहां चुनाव कराए जा सकते हैं। इसी को लेकर विपक्ष मोदी सरकार पर निशाना साध रहा है।
क्या वन नेशन वन, जब चार स्टेट का इलेक्शन ये लोग साथ नहीं करा सकते तो ये लोग केवल नारा गढ़ने वाले लोग हैं। और वहाँ का महाराष्ट्र का नहीं हुआ इलेक्शन अनाउंस, झारखंड का इलेक्शन नहीं अनाउंस हुआ। जब इतना दिन से एक कमेटी बनी थी, राष्ट्रपति जी के यहाँ भेज दिया गया, तो जो चार स्टेट का नहीं करा सकता वो पूरा नेशन का क्या कराएगा।
ये मोदी जी का इशारे पर सारे लोग चलते हैं और जितने भी संवैधानिक पद पर बैठे लोग हैं वो सब मोदी जी के पॉकेट के आदमी हो गए हैं।
हालांकि बीजेपी नेता विपक्ष के आरोपों को खारिज करते हुए कहते हैं कि वन नेशन वन इलेक्शन के लिए केंद्र सरकार प्रतिबद्ध है। महाराष्ट्र और झारखंड में चुनाव की घोषणा नहीं करना निर्वाचन आयोग का फैसला है।
हरियाणा और जम्मू कश्मीर में चुनाव की घोषणा की, महाराष्ट्र और झारखंड में चुनाव होना बाकी है, क्या ये चुनाव साथ नहीं हो सकते थे?
भारतीय जनता पार्टी की पहल है और माननीय प्रधानमंत्री ने ऐलान किया था, उसकी कमेटी बनी है। देश के पूर्व राष्ट्रपति महामहिम रामनाथ कोविंद जी की अध्यक्षता में कमेटी काम कर रही जा करके है और उसकी बैठक में कई राउंड हो चुकी है। सरकार यह चाहती है कि समय की बचत, पैसे की बचत, उससे काफ़ी लोग को आराम होगा। तो वन नेशन वन इलेक्शन का जो प्रस्ताव है उसका पूरा देश स्वागत हो रहा है और आने वाले समय में निश्चित तौर पर उसको लागू किया जाएगा। उस दिशा में समिति जो बनाई गई है वो काम कर रही है। उनका रिपोर्ट आने के बाद सरकार एक्शन लेगी।
वन नेशन वन इलेक्शन पर हाई लेवल कमेटी की रिपोर्ट आनी बाकी है। प्रधानमंत्री ने 15 अगस्त को इसे देश के विकास के लिए जरूरी बताया, लेकिन जब जम्मू कश्मीर और हरियाणा के साथ महाराष्ट्र और झारखंड विधानसभा चुनाव की तारीखों की घोषणा नहीं हुई तो विपक्ष केंद्र सरकार पर निशाना साध रहा है। kashish news के लिए प्रीतम कुमार की रिपोर्ट।